अधिशला फ्रेंट्स नमस्कार जहिन आध्या वीडियो में बड़ा इंट्रेस्टिंग सा टॉपिक मिला हुआ है और वह लिंक करता है मीडिया से एक्षल में करेंट में एक कलोनी सील हुई यह सेक्टर वोल दें नहीं पता हुआ नहीं कहां काया कौन सा है और उस सील होने का करन जब डिसकस कर रहे थे तो करन पता चला की मीडिया के जो कर्मी है उनके वज़े से इंप्टेड हुआ चारपाज बंदे इंप्टिड है और आगे डिसकस किया तो पता लगा साट-स सत्र बंदे इन्फेक्टेड या एक ही पर्टिक्लर चैनल से कौन सा चैनल है वो नाम open नहीं करूंगा क्योंकि कोई भी चीज जब मीडिया के सामने आती है जैसे कि for example माना एक पलिस वाला दस किलो अम्रूद खरीद के या एक किलो अम्रूद खरीद के घर को लेके जा रहा उसमें सौकरमसर्ण선थ ओकारमसर्णकों concept अम्रूद आया है और 40 रुपे किलों अम्रूद है और 60 रुपे वापस लेते हैं और कि है अम्रूद नहीं है और किसी मेडिया कर्मी ने उसका फोटो क्लिक कर लिया और और साथ रुपे ले रहा है वो अम्रूद वाले से अब आगे की स्टोरी तो आप समझगे होंगे मीडिया उस फोटो को किस तरीके से प्रिजेंट कर सकता है या कई बार कर देता कि खून चूस रहे हैं गरीबों का या कुछ भी ऐसी लाइन उगाई करता हुआ पुलिस करमी तो इतना टफ हो जाता कभी-कभी यह जान पाना कि वह वाके में उगाई कर रहा था या अम्रूद ले रहा था या कुछ ऐसा था मतलब बैक स्टोरी तो डिपेंड ओन के फोटो किसने क्लिक करा कई बार होता क्या कि इवेंट होआ कभी एक बार पार्टी हो रही थी एक रहे थी जिन्वास्त मी पे सब तो करकि के त्यार के तैयारी कर रहे हैं और पुलिस कर्मी उड़ा रहे हैं गुल्छर टो ये एक बहुत ही मतलब दुखत बात है कि फिर उसमें यह नहीं नहीं कहा जाते कि कहा की किक घटना थी बस उसको अपनी तरीके से ट्रॉल करते जात करनी है जब गरीब लोगों को ट्रांसपोर्टेशन फैसलिटी नहीं मिल रही थी और गरीब लोग एक दूद के टैंकर में एक जगह से पूरी रात सफर करके अपने गाउं पहुंचे थे और टैंकर से निकल के बाहर आ तो आपने लगाए उनके यह किसी बंदे ने लगाए थे और वो वीडियो आप तक पहुंचे तो आपने पीसी की स्टोरी वह आपने कंप्लेट कर दी इस्टोरी क्या है इस्टोरी थी कि कोई भी यह गरीब लोग एदर टैंकर में जा रहे हैं कोई कि ट्रक पर खड़ा होगा बस पे लद्गा जा रहा है सोचल डिस्टेंसिंग का बिल्कुल ख्याल नहीं कर रहे हैं देश की सुरक्षा और सेवा को करना वायरस प्रदानमंत्री जी यह सरकार इतने प्रियंद कर रहे है और दज्ज्य उड़ाते हुए बिला बिना सोचल डिस्टेंसिंग के करते बट आप्टर लिस्टेंग देग देट वन सक्राइस बिसील जच बिकॉस अफ केरलेशनेस ऑफ मीडिया एंप्लाइज तो अब मैं पूछूंगा क्या आपके एंप्लाइज भी टेंकर में सफार करते हैं क्या दूसरा आप में पकड़ा था जमातियों को सायद सायद उनका पर टोटल मुसल्मान उससे टार्गेट होगे आपने फूब बढ़ा चड़ा के मजे लिये थे उस चीज़ के और मैं तो जानता नहीं ऐसी कोई कमिनिटी है जिसमें सारे बंदे ही सही हो सबके विचार सही हो चाए वो हिंदू है मुसल्मान चाह सिख है चाही साही है वही म मैंने इससे पहले मौके वाली वीडियो बनाई ती गलत इंसान तो गलत यह उसका कोई जाती कोई धर्म नहीं लेकिन आपने उड़ा दिया उसको दग्जिय उड़ा दी फिर उसके बाद के अब यह पूरे देश में हैं और पूरा देश को परवाद करना चाह रहे हैं कि मीडिया तो इंटरनेशनली पूरे दुनिया में भई युची न्यूस ला रही है और सबसे पहले सबसे तेज बीना यह जाने के इसको पीछय क्या है या कभी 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 किसी के कहने पर कई पासधि इस तरीके से दिखाई यह कभी-कभी दिखाते वक्त आपको रोग दिया जाता है तो आपका धरम क्या है क्या नहीं है वह बहुत लोगों को पता चल चुका बट अब इस तरीके से एजेंड को क्यों नहीं सो कर रहे कि मीडिया करमी हर जगे हैं और इसके क्योंकि इनकी लेकर अपने घर पर जा रहे थे टैंकर में बंदो कर आज खून निकल गया है लोगों के पैदल चलते चलते तीन तीन दिन पैदल चल रहा है चाला और पैर सूजना लग चीज़ा खून निकल गया है उनके खाना जब बटने जाता आना तो उन्हें यह निदिखता कि सोश से लिस्टेंसिंग यह वह यह और नाइस एक्टर्स और पढ़िली की सोसाइटी जो वैल मेंटेंड घरो रहा है वहां सब चीज़ बढ़िया चल रही है लेकिन जहां कुछ है नहीं जहां हम 50-70 साल साल से कुछ देही नहीं पाए या वो निले पाए देखे गरीव होना भी एक तरीके से समझ लीजिए अपनी भी जिम्मेदारी है अगर मैं कल को घर से बाहर निकलना मंद करते हैं तो जिस भी वज़े से हैं नहीं वह पर आना वहां पर तो आप उसको ट्रॉल करना मजा बढ़ाना और गैर जिम्मेदार करना तो फिर आप अपना की नहीं दिखा र आपके एंपलोईज कैब से जा रहे थे कैब सायद या तो अटिगा थी या इनोवा थी एक ड्राइवर हो गया एक लेफ्ट हंड पर एक एंपलोई होगा तीन बीच में अब तीन बीच में इनोवा में बताईए कौन से सुशल डिसेंसिंग फोलो रही है उसके बाद दो द अलाव भी है मेडिया डॉक्टर संसाभाईकर में तो अलाव कर दिया अब एक वो टैंकर की बॉड़ी एक इनोवा की बॉड़ी उसमें भी आदम एक दूसरे इस बिढ़के वैठा हुआ इसमें वी वाट इस डिफ्रेंस बीट्विन आइवान टो आसके लिजस्वन कोस्ट इसे के सोचिल डिसेंशिंग की धज्यां उडा दी गई है लोग टैंकरों में भरवर कर जा रहे हैं प्रसासन भाईया मिल्क सर्विस भी तो इसेंशिल सर्विस है अलाव उड़ा जाने के लिए अब कहां तक किस किस के अंदर जाके प्रसासन दूद के टैंकर में उन्होंन सब्सक्राइब के छोड़ दिया लेगी आपने तो बिल्कुल हदी पारकर रखिए हर सिस्टम में हद पारकर रखिए और सबसे आगे तो मैं पबलिक को मानता हूं आज मैं पबलिक से कहना चाहता हूं कि आज कल बहुत से लोग पढ़े लिखे हैं कुछ लोग ही मेरे इस व सोचेंगे ना किसी थर्ड मीडिया मीडियम की वज़े से और न्यूज पर विश्वास करके और बस आपने फैलान चालो कर दिया तो समझ लिए आपका वजूद ही नहीं बस इतना ही मैसिज आप किरपया करके डरिये उपर वाले से डरिये प्रिकृति से डरिये कल उन पर ग झालो कर दो